हेलो एड़बन वेलकम टो आज चैनल डियारेक्स दीपक फार्मक दोस्तो आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली इस वीडियो बात करेंगे फार्मसिटिकल माइक्रो बाइलोजी थर्ड सेमेश्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यूनिट वन से अल्ट यह दोस्तों वीडियो श्टाट करते हैं तो देख सकते हो मैं आपको अल्टरा स्टक्चर और बैक्टेरिया का अल्टरा स्टक्चर दिखा रहा हूं इसका मतलब क्या है कि ओन अल्टरा माइक्रोस्कू भीव इट्स लुक्स लाइक है एस अस्मॉल कैप्सूल जब अल्ट् लूजन बोडी राइबो जॉम्स साइटो प्लाज मीजो जॉम्स निकलियोड सेल मेंबरेन सेल वा तो दोस्तों यह सभी के बारे में भी पढ़ेंगे यह सब क्या क्या है और देखो मैं निचे बता भी दिया हूं यह पार्ट सो बैक्टिरिया है तो दोस्तों यह फिगर में लेख सकते हो मैंने इंडिकेर्ट भी कर दिया कौन कहां कहां है तो आपको इससे पता चल जाएं वह समझ लेते बैक्टिरिया का है सबसे पहले हम इसे समझने से पहले समझ लेते बैक्टिरिया क्या है इड़ फॉर्म लार्ज ग्रूप अप यूनिसेल्डर प्रोकेरियोट यह क्या है लार्ज ग्रूप है यूनिसेल्डर प्रोकेरियोटी का जिस पे पास निक्यूलियस कंटेन नहीं रहता है और अधर मेंब्रेन और इसमें आर्चियो बैक्टिरियल रहता है और यू बैक्टिरियल रहता है जो आर्चियो बैक्टिरियल है उसको एसे बैक्टिरि देखो किस टाइब से यह कोशन पूछा जा सकता आपके एक्जाम में एक्स्पेन दी अल्टरा स्टेक्चर एंड मॉर्फोलोजिकल क्लाशिफिकेशन और पेक्टेरिया इस टाइब का कोशन पूछा जा सकता आपके एक्जामनेशन तो इसमें आपको क्या-क्या लिखना इसमें यह दो पार्ट में डिवाड़े इंटरनॉर और एक्सटरनल जो इंटरनल में में से साइटो प्लाज में मियो जो हमसे इंक्लूजन बोडी है निकलोईट है और बाहर में जो है एक्सटरनल कैपसूल है फ्लेजिला है सेल वाले पिलिया तो देख सकते हैं सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं external में जो है capsule capsule क्या है it is outermost thick and slippery structure and it is rigid and flexible यह क्या outer most है और ठीक है इसकी slippery structure यह rigid रहता है फ्लेक्सिवल है इसका जो composition है 98% water रहता और 2% glycoprotein परजियंट रहती है इटी मोस्ट ग्लाइको प्रोटिन सबस्टांट विस सराउंडेर दस से यह क्या है मोस्ट ग्लाइको प्रोटिन सबस्टांट से जो सराउंडेर रहते हैं सेल्स के यह क्या गीब करता प्रोटेक्शन देता है बैक्टेरिया को अलसो देता है shape and size जो bacteria और prevent करता है phagocytosis से यहां basis थिकने से इसके देख सकते है macro capsule और micro capsule की जो back इसकी जो basis थिकने से macro की 0.2 micro से जादा हो सकता है लेकिन जो micro की 0.2 micro से micrometer से वो कम होना चाहिए और इसकी जो फंसा ने यह क्या करता है यह provide कराता है protection from external environment अब cell wall देख लेते हैं दोस्तों cell wall क्या है एक तरह कि यह अलसो थीक अ स्टेक्चर होता है इसमें जो made up होता है peptio glycone layers की बने हुए रहते है यह क्या करता है प्रभाइट करता है protection shape and identification to the bacteria bacteria के जो cell है उसको identification करने भी मदद करता है on the basis of cell wall bacteria is identify as gram positive or gram negative on the basis of cell wall सकते है gram positive and gram negative जो gram positive होता है 20 to 80 nanometer thickness होती है peptio glycone के और जो gram negative होता है उसमें 7 to 8 nanometer thickness होते है peptio glycone के अब phlegyla के बारे में देख लेते हैं दोस्तों phlegyla क्या है it is long thick hair like structure जो made up हो परता है phlegyla protein से यह क्या करता है दोस्तों यह work करता है एज एंटिना जो signal पूर्भाई करता है बेक्टिरिया को for food danger और लोको मोशन मतलब मूब्मेंट और यह it helps in loko मोशन मतलब यह movement में help करता है बेक्टिरिया को अब यह लेस निक्लीयास्ट डबलब रूघ काल निकलीय डार्ट, निकलीय उड्र क्या है। प्लिया है दोस्तों.. इस मोजंगे खramos़ते मघनात्ति प्र ern क्यों थीजब कालब्र सभ्षटाइब एक वर्टेराइब आधेसे दूसरे और यह सबताया और हैं आपको फैस किनगर आप से सब्सक्राम करूता है यह परिंसल तरह सकता है प्षुपीट का यह एक आपको सबस्तार है और गंद सब甚麼 कर्टेश्ट करिक लेट सब जकार। सब्स्टांस परजेंट रहते हैं इंसाइट से और यह क्या करता है मोस्ट और मेटाबॉलिक पाथवे ओकर इन साइटो नहीं जितना भी metabolic पात ही होता अधिकतर वह cytoplasm में ही होता है अब इसमें क्या बात करते है राइबोजोंस राइबोजोंस क्या यह help करता है protein synthesis in bacteria का और bacteria जो राइबोजोंस जर्णेरली compose रहते हैं दो सब यूनिट से 70S और 30S मियोजम्स मियोजम्स क्या है दोस्तो ये slightly inside the cell wall रहता है ये extra chromogemal DNA ये क्या है extra chromogemal DNA होता और ये help करता है cell wall respiration में और inclusion body क्या है ये various type of organic and inorganic food material होता है जो अश्टूर होते हैं inclusion body में अगर दोस्तो आप लोगों को इस तरह लिखने में problem हो रहा होगा जैसे मैंने अभी paragraph के form में बता है तो आप उस तरह मत लिखना अगर आप examination में एक अच्छे marks लाना चाहते तो आप इस format में अपने paper में लिख किलाना इस format में जब लिख किया होगे तो आपके point भी अच्छे लगेंगे और highlights भी कर पाऊगे और एक अच्छे marks कियन कर पाऊगे तो मैं इसको notes में डाल दूँगा अगर आपको notes चाहिए हमारे वीडियो के tip आप हमारे telegram चैनल को join कर सकते हैं वहाँ पे आपको notes मिल जाएंगे अब दोस्तों हम देखते हैं morphological classification of bacteria तो सबसे पएला हम देखते हैं do उत्रह न हम हुथते हैं true bacteria हो ईप फॉल्स बेक्टेरियों होता है true bacteria हम क्या है seventeen separates से जो कोकाई होता है इस प्रिकल सेपका होता है जो बेसिलस होता हमारा रोड सेपका होता है अब इसमें जो कोकाई होता है उसमें मोनो कोकस आते हैं डाइपलो कोकस आते हैं टेटरा कोकस आते हैं श्टिप्टो कोकाई आते हैं और जो बेसिलस है इसमें मोनो बेसिलस डाइप को काई डाइप लोको काई मतलब इन वीज को काई इन पर्जेंट इन पेर में फॉर्म रहेगा यहां देख सकते हो मैंने फिगर के पॉइंट आप लोगों को अच्छा समझ में आएगा टेटरा मतलब चार तो यहां पर जो ग्रूप उफ में रहते है चार इस तरह और इस ट् शेस्ट अर्किन वेश से यह क्योब को में रते हैं यहां पो अज़ीज पहमलां इरिंट हैं तरह दोस्तों आत्वेशा नोलप चलिए यह क्यों मेराना को फ्रोप बिसी सब्सक्राइब में नीयुकरिए आम अलविज नेयुक युक लाइक वाइन सब्सक्वर्यूस की तरह देखता हो और यह वह अपर रहता है शर्ग पू genial के लुक कॉकाई में टेल हब कंचेव humility ूर्द यह मोश्टली उससी उसी सब्सक्राइब कुछा exact छहां करने साटथा नहीं सिटैथ разм इसमें सौर्चिनोग कोकाईल होता है जो यह ग्रूप लाइटर इंद फॉर्मिंग आप क्यूब के तरह रखता है और अस्टैपलो बेसिलस इसमें क्या होता है यह क्रैप्स के लाइक अस्टक्चर कलश्टर फॉर्म करके रहता है तो दोस्तों देख सकते हो मैंने आपको कित तरह हैं डिटिन कंटेंज और लेक्चर वीडियो मिलते रहेंगे तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में